दस्वा दिन अपने शरीर को फ्रेम करना अपना दर्द दूर करना आज आ का पाठ दर्द के बारे में हैं वह क्या होता है वह कहां से आता है वह आपको क्या बता रहा है और आप उससे क्या सीख सकते हैं हम में से कई लोग दैनिक आधार पर दर्द या बिमारियों के साथ रहते हैं वह हमारे जीवन का एक छोटा सा अंश हो सकती है या उसका बड़ा अंश हो सकती हैं आज आप अपने मिरर वर्क का उपियोग एक नए द्वार को खोलने के लिए करेंगे जो आपको अपने शरीर क प्रेम करना सिखाएगा और आपके दर्द का उप्चार करेगा कोई भी व्यक्ति दर्द के साथ नहीं रहना चाहता लेकिन यह दिया आपको दर्द है तो आप उससे क्या सीख सकते हैं चुकि दर्द शारिरिक और मानसिक दोनों तरह की बीमारियों को अभिव्यक्त कर सकता है इसलिए यह इसपश्ट है कि शरीर और मन दोनों ही उसके प्रती समवेदनशील होते हैं हाल ही में मेरे सामने इसका एक अधवत उधारन आया जब मैंने दो छोटी लड़कियों को पार्ट में खेलते हुए देखा एक बच्ची ने खेल-खेल में दूसरी की बहाँ पर मा तुम्हें अभी तक छुआ भी नहीं उसने जवाब दिया मैं जानती थी कि मुझे धर्ट होगा शरीर हमारे जीवन की हर चीज़ की तरह हमारे अंदुरिनी विचारों और धारनाओं का आईना है वह हमेशा हमसे बात करता रहता है बस हमारे पास सुनने के लिए समय होना च एक शब्द का जवाब देती है शरीर हमेशा सर्वोत्तम स्वास्ति प्राप्त करने की काम ना करता है चाहे हम कुछ भी करते हो हालां कि यदि हम शरीर को अस्वास्तिकर भोजन और गलत विचारों से नुकसान पहुंचाते हैं तो हम अपनी ही परेशानी बढ़ा लेते हैं दर्द हमारे पास कई रूपों में आता है कोई पीडा कोई चोड पैरों की सुजी होई उंगलियां कोई खरोंच कफ का जमाव बैचैनी भरी नीद मिचली महसूस होना कोई रोग इत्यादी वह हमें कुछ बताने की कोशिश करता है दर्द वह तरीका है जिससे शरीर हमारा ध्यान आकरशित करने के लिए लाल जंडा फहराता है हमें यह सूचना देने का अंतिम प्रयास करता है कि हमारे जीवन में कहीं कुछ गड़बड है जब हमें दर्द महसूस होता है तो हम क्या करते हैं आमतोर पर हम दवाई के डिब्बे से या दुकान से गोली लेकर खा ल जाएगा लेकिन फिर फुसफुसाहत लौट आएगी इस बार पहले से कुछ तेज कलपना कीजिए कि आप अपने दोस्त को महतुपूर्ण बात बता रहे हैं और वह सुन नहीं रहा है तो क्या होगा अब दोबारा वह बात कहेंगे शहद और जूर से लेकिन तब भी ये द हमारे समाज में हमने दर्द और बीमारियों को जिम्मेदारी या अपरिये परिस्थितियों से बचने का वैद तरीका बना दिया है यदि हम नहीं कहना नहीं सीख पाते तो हम अपने स्थान पर नहीं कहने के लिए किसी बीमारी का आविश्कार कर लेते हैं हलाकि किसी एक ब श्वस्थ रहना चाहता है और उसे आपके सहयोड के अवशेक्ता होती है। आफिखे के मानसिक पैटर्ण को जान लेते हैं तो आपके पास मिरर वर्क के माध्यम से उस पैटर्न को बदलने और बीमारी को रोपने का मौणा होता है क्या आप अपने शरीर के ओध्यान देने और उस अवशेक्ता को मुक्त करने के लिए तयार हैं जो आपके दर्द में योगदान देती है यदि हाँ तो अपने मिरर वर्क को शुरू कर दें और अपने शरीर को प्रेम करना तथा दर्द को दूर करना सीख लें आईए एफर्म करें मैं अपने शरीर को प्रेम करता हूँ मेरे शरीर को प्रत्तिक स्तर पर जो भी चाहिए वह देकर मैं उसका अधिक्तम स्वास्थ लोटा दूँगा आपका दस्वे दिन का मिरर वर्क अभ्याज एक उस दर्द या बीमारी का चुनाव करें जिस पर आप आज काम करना चाहते हैं मान लेजे वह सीने में जलन या हार्ट बर्न है दो अपने आईने के सामने खड़े हो जाएं या बैठ जाएं अब तीन अपनी आखों में गहराई से देखें और अपने आप से ये प्रशन पूछें यह हार्ट बर्न कहां से आया है यह मुझे क्या बताने की कोशिश कर रह क्या मैं अलस्वास्थ कर खाना खा रहा हूं क्या मुझे किसी चीज का डर सता रहा है क्या मैंने ऐसी कोई खबर सुन ली जिसे में बरदाश्ट नहीं कर पा रहा हूं क्या कोई ऐसी मुश्किल स्थती है जिसका मैं सामना नहीं कर रहा हूं कौन सी चीज यह व्यक्ती है जि में नहीं संभाल पा रहा हूँ चाहे आप किसी भी दर्द या बीमारी का अनुभव कर रहे हो आप ये affirmations बोल सकते हैं मैं आसानी से और पूरी तरह सांस लेता हूँ मैं अपने शरीर के संदेशों को सुनता हूँ मैं अपने शरीर को स्वास्थ और पोशक भोजन देता हूँ मेरे शरीर को जबावशेक्त होती है तो मैं उसे आराम देता हूँ मैं अपने अद्भट शरीर को प्रेम करता हूँ मैं सुरक्षित हूँ मेरे जीवन की प्रक्रिया पर विश्वास करता हूँ मैं नडर हूँ ये affirmations दोहराते रहें पांच अब कुछ affirmations विशेश रूप से उस भाग के लिए करिये जहां आपको दर्ध हो रहा है अब दर्ध और विशेश बिमारियों के मानसिक पाटर्न्स और उनके affirmations के लिए मेरी पुस्तक हील यो बाड़ी देख सकते हैं उधारन के लिए यदि आपको पेट की समस्या है तो आप कह सकते हैं मैं अपने पेट को प्रेम करता हूँ मैं सच में तुम्हें प्रेम करता हूँ मेरे स्वस्थ पेट मैं तुम्हें स्वास्थ प्रुद खाना खिलाता हूँ और तुम उसे खुशी से पचा सकते हूँ मैं तुम्हे स्वस्थ रहने की अनुमती देता हूँ शे, इन एफिर्मेशन्स को दो तीन बात और दोहराएं शक्ति आपके अंदर हैं आपके दसवे दिन का दाने की अभ्यास एक, जब आपको दर्द या बेचानी महसूस हो तो स्वेम को शान्त करने के लिए समय निकाले विश्वास करें कि आपके उचितम शक्ती आपको बता देगी कि आपके जीवन में किस चीज को बदलने क्या वश्रेकता है ताकि आप इस दर्द से मुक्त को सकें दो, एक आदर्श, प्रक्रतिक परिवेश की कलपना करें जहां चारों और आपके पसंदिदा फूल बहुतायत में खिले हुए हो अपने चहरे को कोमलता से छू रही, मीठी, गर्माच भरी हवा को महसूस करें अपने शरीर की प्रतिक मान स्पेशी को आराम देने पर ध्यान केंद्रत करें तीन, अपने आपसे प्रश्न पूछें मैं इस समस्या की और कैसे योगदान दे रहा हूँ वह क्या है, जो मुझे जानने क्या वशेक्ता है मेरे जीवन के किन्शत्रों को बद्लाव क्या वशेक्ता है इन प्रश्नों पर ध्यान केंद्रत करें और जवाब मिलने दें इन जवाबों को अपनी दाने की में लिखें उपर मिले जवाबों में से एक का चुनाव करें और एक कारी योजना लिखें जिस पर आप आज काम कर सकते हैं एक बार में एक बदलाव लाएं जैसे की चीनी दाशनिक लाओद जुन ने कहा था हजार मीर की यात्रा भी सिर्फ एक कदम से शिरू होती है एक चोटे कदम को दूसरे में जोडने से आपके जीवन में महत्वपुन बदलाव आ सकते हैं दर्ट अनिवारे रूप से रातो रात गायब नहीं हो जाता अलाकि ऐसा हो भी सकता है दर्ट को उभर कर उपर आने में समय लगता है इसलिए उसे है समझने में कुछ समय लग सकता है कि अब उसकी आवश्यक्ता नहीं है स्वैम के प्रतिक नरम रहे दस्वे दन के लिए आपका हाट थौट मैं अपने शरीर के संदेशों को ध्यान से सुनता हूँ शरीर जीवन के अन्ने सभी चीज़ों की तरह आपके अंदरुनी विचारों और धार्णाओं का आईना है प्रतिक कोशी का आपके सोचे हुए प्रतिक विचार और कहे हुए हर शब्द का जवाब देती है परिवर्दन की इस दुनिया में आप सभी शेत्रों में लचीला होने का चुनाव करते हैं आप अपने जीवन और अपनी दुनिया की गुर्णवत्ता में सुधार लाने के लिए अपने आपको और अपनी मानेताओं को बदलने के लिए तयार है आपका शरीर आपको प्रेम करता है चाहे आप उसके साथ कैसा भी वहवार करते हों आपका शरीर आपके साथ समवात करता है और अब आप उसकी संदेशों को सुनते हैं आप संदेश प्राक्तिकी जुक भी रहते हैं आप ध्यान देते हैं और आवशेक बदलाव करते हैं आप अपने शरीर को प्रेम करते हैं और उसे अधिक्तम स्वास्थे वापस देने के लिए हर एक स्तर पर जिस चीज के आवशेक्ता होती है वह देते हैं आप एक आंतरिक शक्ति का अवहान करते हैं जो अविश्यक्त होने पर हमेशा आपके पास होती है। आपका दस्वे दिन का थ्यान स्वास्थे के लिए सकारत्मक अफिर्मेशन्स यहां कुछ सकारत्मक affirmation दिये हैं जो आपके स्वास्थे और उप्चार का समर्थन करेंगे इन्हें बार-बार दोहराते रहें मैं उन खाने की चीजों का आनंद लेता हूं जो मेरे शरीर के लिए अच्छी है मैं अपने शरीर की प्रतिक कुशिका को प्रेम करता हूं मैं स्वास्थे के लिए अच्छी चीजों का चुनाव करता हूं मेरे मन में स्वयम के लिए सम्मान है मैं एक स्वस्थ बुढ़ापे के लिए ततपर हूं क्योंकि अभी मैं अपने शरीर की प्रेम से देखवाल करता हूं मैं लगातार अपने स्वास्थे को सुधार लाने के लिए नए तरीके खोचता रहता हूं मैं अपने शरीर को प्रते किस्तर पर उसके आवर्शेक्ता की चीज़ें देकर उसे अधिक्तम स्वास्ते वापस देता हूँ उपचार होता है, मैं अपने मन को रास्ते से हटा कर अपने शरीर की बुद्धी को प्रकृतिक रूप से उसके उपचार का काम करने देता हूँ मेरे पास एक विशेश रक्षक फरीश्ता है, मुझे हर समय दैविय मार्गदर्शन और सुरक्षा मिलती है उत्तम स्वास्ते मेरा दैवी अधिकार है और मैं अब उस पर दावा कर रहा हूँ मैं अपने स्वास्ता शरीर के लिए आभारी हूँ, मैं जीवन से प्रेम करता हूँ मैं अकेला व्यक्ती हूँ जिसका मेरे खाने की आदतों पर नियंतर्ण है अगर मैं चाहूँ तो किसी भी समय स्वाइम को कुछ खाने से रोक सकता हूँ पानी मेरा प्रिय पेय है मैं अपने शरीर और मन को साफ करने के लिए धेर सारा पानी पीता हूँ अपने मन को सुखद विचारों से भरना स्वस्त होने का सबसे तेज रास्ता है मेडिटेशन को रेकॉर्डिंग के त्वारा यूट्यूब से कम्प्रीट करें थांक यू